Welcome and welcome back to my YouTube channel Shreya Shines, जहां हम लेके आते हैं आपके लिए निहायती मतलब निहायती शानदार वीडियोस। अब यहाँ हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि हमने अपनी मूंछ कैसे मंडवाई। तो हमने बस इनको बोला कि बस अच्छे से कर देना और पूरे बाल निकल जाना चाहिए। तो इन्होंने वैक्सिंग लगा के और पट्टी वट्टी लगा के और जो खींचा, ओहो ओहो हो, जो लगी है ना, हमको बता रहे हम, इतने बुरे बुरे शब्द आ रहे थे। बट हम बताएं, हमारे संस्कार ऐसे हैं ना कि बुरे शब्द हमारे मन में ही आके ख़त्म हो जाते हैं, वो मुंह से बाहर निकल ही नहीं पाते। तो अब ये और खींचे जा रही थी, खींचे जा रही थी, अरे अरे दीदी रुक जाओ, बस बस बहुत, अब अब नहीं झेल सकते। अब मतलब पूरा लाल मुँह का बंदर ये करके ही मानेंगी। अब इस इस स्टेज पर है ना, ऐसा लग रहा था कि हमारी रूह त्याग देगी, हमारा बदन त्याग देगी। अब दूसरे साइड पर हम आ गए, दूसरे साइड पर फोकस किए, क्योंकि फिर ना आधी अधूरी मूछ रह जाती ना, आधी अधूरी मुंडवाई हुई, इसलिए हमने कहा कि अब एक बार आए हैं ज़िंदगी में तो फिर हम करवा ही लेते हैं, मुंडवा लेते हैं पूरी मूछ, फिर हम पता है कहीं बाहर निकलने लायक भी नहीं बचते। अब ये मशक्क़त करके ओहो हमारा पूरा का पूरा जो है वो मूछ सक्सेसफुली निकल चुकी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ना मम्मी मुझको लाल मुंह का बंदर करके चिढ़ा रही थी, और सच में हम लाल मुंह के बंदर दिख रहे थे भाई, देखो कितना लाल हो गया है भाई साहब।
का मेकअप करेगी देखना आज मेरे को पकड़वा।
हम घर से मम्मी को मनवा कर निकले थे कि कुछ भी हो जाए, ग्वालियर में स्नोफॉल हो जाए या सूरज भगवान वेस्ट से राइज हो जाए, हम थ्रेडिंग नहीं बनवाएंगे, नहीं बनवाएंगे मतलब नहीं बनवाएंगे। लेकिन यहाँ पे जो मम्मी आके फैली हैं छोटे बच्चों जैसे, उन्होंने बोला नहीं तुमको वीडियो बनाना पड़ता है, तो तुम ऐसे घना जंगल लेके कैसे बनाओगी और कौन फिर तुम्हारे वीडियो देखेगा। तो यहाँ पे फिर हमारी जो है वो कसाई होती जा रही है, होती जा रही है। अब ये जो है हमारी छरहरी भौएं बन के एकदम रेडी हो चुकी है, जो कि हमारे फिगर से भी ज़्यादा छरहरी थी। <laughs> क्या ही बताएं। अब हमारी माता जी को लगा कि थोड़ी सी चपेटा चपेटी भी बाकी है, जिसको हम ना मॉडर्न लैंग्वेज में बोलते हैं फेशियल या क्लीन अप। तो हम करवा रहे हैं क्लीन अप। अब आप कमेंट में बताइए या पूछिए हमसे कि भैया कौन सा क्लीन अप है, तो हम सबको रिप्लाई करेंगे, ठीक है। देखो सच सच बता तो करवाने तो हम सिर्फ अपर लिप्स आए थे, लेकिन आप ही देख लो हम का का करवा रहे हैं, हम करवा नहीं रहे, करवाया जा रहा है ना। तो फर्स्ट स्टेप के बाद ही जो हमारी साइन थी वो इतनी साइन थी ना कि पाँच किलोमीटर तक भी देखी जा सकती थी। अब ये दीदी हमारा कर रही हैं सेकंड स्टेप। भैया साइन तो बाद की बात है, बट नींद तो हमें इतनी ज़बरदस्त आ रही थी, ऐसा लग रहा था सब कुछ रोक वोक के उधर ही पसर जाए, चेयर पे बढ़िया एक दो घंटा आराम से ढेर हो जाए। और यहाँ पे हमारे ना वो ब्लैक हेड्स निकाले जा रहे थे और इतना दबा दबा के निकाले जा रहे थे ना कि जितना दबा के ना हम जुओं को भी नहीं मारते। फिर एक लाल चिट्टा भी आ गया था हमारी नाक पर। ब्लैक हेड्स निकलने के साथ साथ ना हमारे आंसू भी निकल आए थे। फिर हम पूछ रहे थे, उतनी देर में हमें डांट पिट रही थी।
लगा क्या रही नेचुरली में? कुछ भी।
देखो
लगा क्या रही नेचुरली में? कुछ भी।
अब है पैक। पैक मतलब कुछ घोल वोल होता है ना, पट पुट्टी जैसा लगा देते हैं सूखने के बाद, फिर फेस को वॉश कर देते हैं ताकि उससे होता होगा कुछ, मतलब इतना कुछ हमको आइडिया है नहीं वैसे हैं। तो फिर यहाँ से और यहाँ पे हमने दीदी को बोला दीदी थोड़ा हाय तो कर दो, मुस्कुरा दो। उन्होंने बोला हाय जी देखो।
हाय।
<laughs> तो दीदी को ब्लश आ गया, थोड़ा सा हंस गई दीदी। तो अब दीदी के और क्लाइंट आए तो उन्होंने हमको साइड में बिठा दिया भैया। थोड़े से मज़े हमारे आईलैश के भी हो गए थे, उसको भी मास्क लग गया तो वो उचक रही थी खुशी से। देखो <laughs> इसके बाद तो हम ऐसे चमक रहे थे ना जैसे दिवाली के फटाके चमकते हैं ना रात के अंधेरे में, वही से। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें, subscribe कर दें। फिर से मिलेंगे Shreya Shines पर, हैं इसी यही ठिकाना है अपना। Okay bye.